कि मायने क्या है अपने दर्शकों को बता दे यूपी में उलट फिर कि मायने क्या है महंगा पड़ा पुराने चेहरों पर दाव ये कोशन मार्क कॉंग्रिस एसपी गड़बंदन को हलके में लिया गया क्या ये भी यहां पर सवाल उठता हुआ ओबीसी और दलित वोटर्स न नहीं हुआ जहां से उसे उम्मीद थी कि आर्थिक रूप से कमजोर मुसल्मान वर्ग उसके साथ आ सकता है मुसलिम आरक्षन मुद्दा उल्टा पड़ गया है बार-बार करनाटक के मॉडल को कोट करना इसने साथ नहीं दिया चुनाविस सभा से स्थानिये मुद्दे गा कर रहे इसको लेकर भी चर्चा है महंगा पड़ा है पुराने चेहरों पर दाव जिनका फीडबाक भी नेगेटिव था उनको वापस से रेपीट किया गया कॉंग्रेस स्पी गटबंदन को हलके में लिया गया ये ये बड़ी चीजें हैं OBC और दलित वोट ने चोट पहु बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि जो मैं पहले डिबेट में कह रहा था कि 14 रज्य भारत में ऐसे थे 2019 में जहां पर भरतिय जनता पर्टी को अकेले 50% से ज़्यादा बोट मिला था और आपको अश्यर होगा कि उन 14 में से सिर्फ तीन रज्य में BJP को 50% से ज़्यादा बोट मिला है यानि कितने रज्यों में कम मिला 11 रज्यों में BJP ने अपने वोट लूज किया है प्रधान मंत्री जिस तरह की असायमित भाशा का प्रयोग किया यह भारतिय सभिता के खिलाफ था और इसी के खिलाफ इस देश की जनता ने इस प्रदेश की जनता ने वोट दिया है जिस तरह से प्रधानमंत्री और उनके साथ जो नेता खड़े थे मन से जिस तरह से उन्होंने इंडिया गटबंधन के नेताओं का और मैं उस से जाधा कहूंगी कि इस प्रदेश की जनता का जिस तरह से मकौल उड़ाया जिस तरह से उनकी मुद्दों का को किनारे रख करके उन्होंने फिर तुष्टी करण की राजनीत में इस प्रदेश को ढखेलना चाहा, साफ लबजों में इस प्रदेश की जन्ता ने उसको नकार दिया है और फिलाल 95 सीट पर बीज़पी जीट चुकी है, आई एंडी आई ये गड़बंदन 46 सीट जीट चुकी है और ओवरॉल रुज़ान की बात करें तो 295 पर भाजपा आगे और 232 पर आई एंडी आई इस वक्त आगे चल रहा है मोटा मोटी तोर पर आंकलन है कि तक्रीवन 2-3 घंटों में ये सिती साफ हो जानी चाहिए और सपा कहा कहा से आगे वो भी जान लीजे केराना गाजिपूर, घोसी, कन्नौज, अंबेड करनगर, मैनपूरी से आगे है समाजवादी पार्टी, जौनपूर, रॉबर्ट्स गन, चंदौली से समाजवादी पार्टी आगे है इसके लावा बलिया, लालगंज, बस्ती, रामपूर में सपा आगे है एटा, प्रताबगड, जालोन, बांदा में भी समाजवादी पार्टी का प्रत्याश्य आगे है यूपी में समाजवादी पार्टी कुल 34 सीचों पर आगे चल रही है जिसमें केराना गाजी कुल, घोसी, आजमगड, समित, कन्नौ, जंबेड करनगर, मैनपूरी जो की सपा का गड़ कहा जाता रहा है, यूपी में स्पी 34 सीचों पर आगे है विरेन जी, जिन जगाओं का मैंने नाम लिया, उनमें वो जगाओं में शामिल हैं जिनको गड़ कहा जाता रहा है और बाइलेक्शन में ये सीटे सपा के पास से चली गई, बीजेपी आई और इस चुनाओं में उसने आकर के सबसे पहले का कि कोई गड़ वर्ड नहीं है परिवारवाज से चुटकारा मिलना चाहिए, अब सिर्फ काम के आधार पर जनता आखती है, लेकिन आप देखिए कि तकरीबन वही सीटे, आजमगर्ड, रामपूर, ये होट सीटे रही, चर्चा का विशा रही, कि दोनों ही मुस्लिम आबादी होने के बावजूद बीज स्विंग की बात कर रहा था, उत्तर प्रदेश में आठ परसेंट बोट ये रही कि क्यों नहीं, राहूल गांधी यहां से लड़ना चाहते है, या गांधी परिवार का सद़ से लड़ना चाहता, लेकिन उस वक्त यहीं कहा गया कि यह हमारी रणनीती का हिस्सा है, राहूल गांधी राय बरेली पहुँचे, एंड मुमेंट पर फैसला लिया गया जरूर कॉंग्रेस की तरफ से, लेकिन राय बरेली सीट वो जीत गए है, और अमेटी से बड़ी कबर ये, कि स्मृती इरानी चुनाव हार गई है, केल शर्मा की जीत हुई है, विरेंजी थोड़ी देर पहले प्रियंता गांधी ने ट्वीट भी किया था, और वो केल शर्म के साथ उनकी तस्वीर थी, जहां पर वो बैट कर कुछ खाते हुए, शायद नजर आ रही है, कुछ साल पुरानी तस्वीर वो लग रही है, उसमें वो बड़े सेंटिमेंटल होकर लिख रही है, कि भाईया कह करके संबोधित कर रही है, और क्या रही है, कि मुझे तो सोड तरीके सुनों ने बात रखी थी, कि जमीनी सर से जुड़े हुए है, और अक्सर अमेठी की जिनता के साथ वो रहते हैं, देखें, अमेठी में भी मैं वो बात कहूंगा, कि 16 बार लोकसवा चुनाब हुए हैं, जिसमें सिर्फ तीन बार अपोजिसन जीती है, संजय ग गांदी भी चुनाब जीते हैं, और राहुल गांदी भी जीते हैं, तो कहने का मतलब है, कि वहाँ पे फैमिली का एक कनेक्शन है, जो पिछली बार इरानी के जीतने का कारण क्या था, कि वो विक्ट्री मार्जीन 5% से कम था, यानि कि वो स्किल से 11-12,000 वोट से इस मृति पिरानी जीती थी, और अब की बार उनको काफी वोटों से कॉंग्रेस का केंडिएट हराया है, और जो केंडिएट है, वो समझी एक तरह से सरनेम भले नहीं गांदी है, लेकिन उसको आप गांदी ही समझी है, क्योंकि पिछला रिष्टा 40 वर्सों से है उनका. पिल्कल और विरेंजी एक बहुत दिल्चस्प और बड़ी बात ये भी है, कि जो कहा जा रहा था भारती जंदा पार्टी के तरफ से कि समाजवादी पार्टी, समाप्त पार्टी हो जाएगी, कॉंग्रेस विलुप्त हो जाएगी, इतिहास बन जाएगी, बहुत मजबूत जो है, लोक सभाचुना में, अलग नेचर से बोट डालता रहा है, यानि मोदी जी को डालता रहा है, पहली बार ऐसा हो रहा है, उत्तर प्रदेश में, कि वाई तो था ही, एम बिल्कुल अखिलेस के पीछे खड़ा हो गया, कॉंग्रेस का पाथ 6% बोट होता है, तो एम व परसेंट का स्विंग, बहुत बड़ा स्विंग होता है, जो सत्ता बदल सकती है, कुछ भी कर सकता है, यही कारण है कि 64 से BJP 34 पर लीड करती हुई दिखाई दे रही है, बिल्कुल रुक करते हैं, हमारे साथ आलोग जी चुड़े हुए हैं, BJP के प्रवक्ता, आलोग जी स इस बार स्मृती राने हार गे, लेकिन इस बीच एक बड़ी खबर, कॉंगरस की प्रस कॉंफरेंस होने जा रही है, कुछ दे पहले खबर आई थी कि 5 बजे राहूल गांधी PC कर सकते हैं, आब उस पर information आई है कि 5.5 बजे कॉंगरस की प्रस कॉंफरेंस होगी, हालांकि इस इसे कौन संबोधित करेगा, कौन-कौन इसमें उपस्थित होगा, इस पर जानकारी स्पश नहीं की गई है, लेकिन शाम साड़े 5 बजे कॉंगरस आ गई, खबर आ गई, मलिक आरजुन खड़किया और राहूल गांधी इस प्रस कॉंफरेंस को संबोधित करेंगे, कॉंग प्रस ओफिस बिल्ली में ये प्रस कॉंफरेंस,